हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका फिर से एक नए मार्केट एनालिसिस वीडियो में। तो दोस्तों अभी आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या हमारा व्यू रहेगा और आज के दिन हमारा क्या व्यू था, तो वो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चार्ट की ओर चलते हैं और एनालिसिस स्टार्ट करते हैं हमारा। देखो अभी आपके सामने यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का chart one hour time frame के ऊपर लगा हुआ है। तो सबसे पहले अगर नज़र डालें आज के सेशंस के ऊपर के कल आज हमने क्या व्यू दिया था आज के लिए, आज हमारा क्या व्यू था और किस हिसाब से मार्केट में यहाँ पर रिएक्ट करता हुआ रिएक्शन देखने को मिला है लेवल्स के मुताबिक। तो उसके ऊपर अगर देखें तो आज निफ्टी हो या बैंक निफ्टी एक नॉर्मल सा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला, मतलब एक एक्सपेक्टेशन वाली यहाँ पर मार्केट में ओपनिंग देखने को मिली। परंतु मोमेंटम की बात करें तो एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, मतलब जो एक्सपेक्टेशन क्या रहती है एक ऑप्शन बायर को कि एक ये जो इन दिनों से मतलब आप देख रहे हो बहुत दिनों से यहाँ पर मार्केट एक ही रेंज में घूम रहा है, तो ऑप्शन बायर्स की एक ही एक्सपेक्टेशन रहती है कि भैया लेवल सपोर्ट रेसिस्टेंस कुछ भी हो ब्रेकआउट करके एक ट्रेंडिंग मोमेंटम यहाँ पर दे हमें, तो बस वही एक्सपेक्टेशन रहती है। पर उस हिसाब से यहाँ पर हमने जो मतलब लेवल्स दिए थे आपको निफ्टी बैंक निफ्टी में कि अगर इसके बाहर निकलता है निफ्टी बैंक निफ्टी तो वहाँ पे हम बाय सेल का प्लानिंग कर सकते हैं। तो आज क्या हुआ, पूरा दिन निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों एक ही रेंज में, मतलब जो हमारा ब्रेकआउट लेवल थे सपोर्ट रेसिस्टेंस उसी के बीच में यहाँ पर ट्रेड करता पूरा दिन देखने को मिला। मतलब कि मार्केट पूरा दिन एक ही रेंज में यहाँ पर छोटी सी रेंज में ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। तो क्या अभी ट्रेंड मतलब ये छोटी सी रेंज में ट्रेंड कर रहा था तो क्या आज डे बकवास रहा? तो मैं कहूँगा यहाँ पर भले यहाँ पर आज मार्केट एक छोटी सी रेंज में रहा हो, चाहे निफ्टी मतलब यहाँ पर देखेंगे तो एट हंड्रेड से लेके यहाँ पर सिक्सटी सेवेंटी पॉइंट में यहाँ पर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। और बैंक निफ्टी को आज देखोगे तो बैंक निफ्टी भी करीबन कुछ दो सौ पॉइंट के आसपास यहाँ पर पूरा दिन यहाँ पर ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। मतलब दोनों साइड यहाँ पर आप देखोगे चार्ट के ऊपर तो दोनों साइड अप या डाउन साइड दोनों साइड यहाँ पर हमें मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिला है। तो भले रेंज में रहा मार्केट, परंतु आज ऐसा नहीं कि आज बकवास पूरा दिन गया है, ट्रेड बहुत ही अच्छे खासे यहाँ पर देखने को मिला है, साइडवेज रहा है, परंतु ट्रेंडिंग सपोर्ट से रेसिस्टेंस, रेसिस्टेंस से सपोर्ट, मतलब रिवर्सल ट्रेड यहाँ पे बहुत ही अच्छे से यहाँ पर देखने को मिले हैं। अभी आपने यहाँ पर कैसे ट्रेड किया वो मेरे को पता नहीं, परंतु आशा करूँगा कि आपने यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट बनाया होगा, क्योंकि यहाँ पर आज देखोगे भले रेंज में था, परंतु आप पर देखोगे तो कोई ऐसा नहीं था कि कोई फ्रेक ब्रेकआउट या यहाँ पर भले छोटा मोटा यहाँ पर मतलब प्रीमियम डीके भी हो रहा था, परंतु कहीं ना कहीं वो भी यहाँ पर कवर हो जा रहा था और ठीक ठाक यहाँ पर हमें एक स्पाइक के बाद यहाँ पर प्रीमियम मिल जा रहे थे और अच्छे खासे यहाँ पर स्कैल्पिंग ट्रेड यहाँ पर बने हैं। तो अभी देखो जो भी था आज का एक अच्छा खासा नॉर्मल सा दिन यहाँ पर गए, जैकपॉट वाला तो नहीं कहेंगे, परंतु ठीक ठाक यहाँ पर दिन देखने को मिला, पॉजिटिव ग्रीन में यहाँ पर क्लोज हुआ है। तो अभी आगे क्या आ, फिर से ये रेसिस्टेंट पे आके यहाँ पर खड़ा है। निफ्टी की अगर बात करें तो अभी फिर से यहाँ पर रेसिस्टेंट पे आके खड़ा है। चार्ट पैटर्न की अगर बात करें, स्ट्रक्चर अभी भी यहाँ पर पॉजिटिव बना हुआ है। निफ्टी बैंक निफ्टी के मुकाबले यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है, परंतु अगर स्ट्रेंथ की अगर बात की जाए तो वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। मतलब अभी मान लो कि अगर ये ब्रेकआउट भी यहाँ पर आता है तो मेरे को नहीं, मुझे नहीं लगता है कि अभी ये ज़्यादा आगे और कंटिन्यू करेगा, मतलब और सस्टेन करेगा। ये हो सकता है हमें ब्रेकआउट फेलियर भी यहाँ पर देखा सकता है। बाकी डेटा की अगर बात करें तो आप ऑप्शन चेन देखोगे निफ्टी बैंक निफ्टी का तो दोनों न्यूट्रल पड़ा है। हालांकि अगर बैंक निफ्टी का नंबर के हिसाब से अगर आप चेक करोगे तो थोड़ा पॉजिटिव जरूर, सॉरी थोड़ा नेगेटिव जरूर देखने को मिल रहा होगा, परंतु उसको भी मैं न्यूट्रल में वहाँ पे कंसिडर करूँगा। बैंक निफ्टी का भी यहाँ पर कंसिडर करूँगा कि वो न्यूट्रल है। न्यूट्रल होने का रीज़न शायद एक ये हो सकता है कि आज अमेरिका में कुछ डेटा आने वाला है, फेड मीटिंग का कुछ है वहाँ पर, तो उसके कुछ आंकड़े आएंगे, तो उसके चलते हो सकता है हमें कोई न्यूज़ बेस्ड मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल सकता है। परंतु अपने को क्या न्यूज़ से यहाँ पर कुछ लेना देना नहीं है, लेवल्स पे ध्यान देंगे, लेवल्स पे यहाँ पर फोकस करेंगे। जैसे कि हम दो दिन से, पिछले दो दिन से यहाँ पर देखोगे तो एक न्यूट्रल व्यू लेके, जैसे कि हम ऐसे ही नॉर्मल डे पे कुछ एक बायस बना के रखते हैं कि यहाँ पे कल पॉजिटिव ट्रेड करना चाहिए, नेगेटिव ट्रेड करना चाहिए। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल ऐसा कोई व्यू नहीं है। आज भी न्यूट्रल लेके जाएंगे, दो जैसे कि दो दिन पिछले लेके गए, जैसे कि लेवल्स के हिसाब से हमने यहाँ पर ट्रेड प्लान किया और मार्केट के साथ यहाँ पर हम चले हैं, है ना। तो आज भी न्यूट्रल रहेगा। अभी कोई कहेगा कि भाई एफ I D I का आज अगर आप देखोगे तो तगड़ा बाइंग, कैश में बाइंग देखने को मिल रहा है। कैश की बात कर रहा हूँ मैं कि चार हज़ार और पाँच सौ करोड़ का कुछ वहाँ पर आपको बाइंग होता हुआ देखने को मिलेगा। तो हो सकता है हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिले, परंतु गैप अप ओपनिंग के बाद क्या कुछ लोग यहाँ पर बायस बना लेंगे अभी वो तगड़ी बाइंग के चलते कि भैया मार्केट गैप अप ओपनिंग होगा और लगातार ये बढ़ते हुए उन्नीस हज़ार के पार, मतलब बीस हज़ार यहाँ पर हमें दिखा देगा। तो वो यहाँ पर वह में हमें चलना नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि नहीं यहाँ पर ब्रेकआउट फेल होगा, परंतु क्या है मार्केट के साथ चले के ब्रेकआउट पहले होने दो, लेवल सस्टेन होने दो, फिर हम आगे प्लानिंग करेंगे, जैसे कि अभी इन दिनों यहाँ पर करते हुए आए हैं।
वैसे अगर नहीं भी आए ऑल टाइम हाई तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोगों को मैं दिखता देखता हूँ मतलब सोशल मीडिया पे, Twitter पे, तो बस रोते रहते हैं अरे ऑल टाइम हाई आ जाए तो अच्छा है, ऑल टाइम हाई आ जाए। तो ऑल टाइम हाई से हमें क्या मतलब है भाई, वो हम इंट्राडे ट्रेडर है, हमें किसी भी साइड यहाँ पर ट्रेड मिल जाए तो मतलब हमें ऑल टाइम हाई आए या फॉल आए हमें उससे कोई दिक्कत नहीं है। मोमेंटम यहाँ पे हमें दिखना चाहिए, है ना। परंतु कुछ लोग बस ऑल टाइम एक गैप अप ओपनिंग के बाद ऑल टाइम हाई दिखा दे, वो दिखा दे, फलाना ढिंकाना। अभी ऑल टाइम हाई की किसको ज़रूरत है, इन्वेस्टर हो या इन्वेस्टर को भी अभी उसको भी कोई जल्दी नहीं है, उसका भी पाँच दस साल के लिए मतलब व्यू से पड़ा होगा, है ना। तो जो भी है ऐसा बायस बना के चलना नहीं है कि हर डिप पे यहाँ पर बस फूड कॉल बाय करता रहो, फ्यूचर बाय करता रहो, मतलब लॉन्ग लॉन्ग यहाँ पर मार्केट के साथ चलेंगे। यहाँ पर अगर शॉर्ट के लिए मिलता है तो शॉर्ट प्लानिंग करेंगे, लॉन्ग के लिए मिलता है तो लॉन्ग ट्रेडिंग प्लानिंग करेंगे, जो भी है मार्केट के यहाँ पर चलेंगे। तो देखो अभी क्या है आगे निफ्टी में, अब आ, कल के लिए अगर लेवल्स की अगर बात करें तो स्ट्रक्चर पॉजिटिव यहाँ पर बना हुआ है। अभी इस चैनल को हम आगे खींचे थोड़ा कि अभी ये आगे, क्योंकि अभी आगे इसको बढ़ाने का टाइम आ गया है। तो जैसे कि कल मैंने आपको यहाँ पर लेवल्स दिया था कि 800 के ऊपर है, जब तक एक बाय the deep वाला व्यू यहाँ पर लेके चल सकते हैं, मतलब इसके ऊपर हमारा पॉजिटिव रहेगा। हो सकता है हमें एक साइडवेज या गैप अप ओपनिंग देखने को मिले और फिर से ये सपोर्ट लेके यहाँ पर ऊपर जा सकता है। जैसे कि मैंने एक आपको ड्रॉ करके दिखाया था कि ब्रेकआउट, रिटेस्ट और कंटिन्यू, इस टाइप का मैंने आपको दिखाया था और वैसे ही यहाँ पर देखने को मिला निफ्टी बैंक निफ्टी में दोनों में। तो उस हिसाब से भी अगर देखें भले रेंज में है, मैंने इसलिए आपको कह रहा था कि यहाँ पर आप लेवल्स को ज़्यादा आपको यहाँ पर क्या कहते हैं दबाव नहीं देना है, मतलब लेवल्स पे यूँ कहो कि ज़्यादा फोकस नहीं करना। लेवल्स को हमें यहाँ पर ध्यान में ज़रूर रखना है, परंतु आपको ज़्यादा फोकस किसके ऊपर रखना है, चार्ट के ऊपर। चार्ट पैटर्न यहाँ पर क्या बन रहा है, चार्ट का स्ट्रक्चर क्या बन रहा है, चार्ट का बिहेवियर यहाँ पर क्या है, प्राइस के पीछे पड़ोगे आप यहाँ पर तो आप एक अच्छे खासे यहाँ पर ट्रेडर बन सकते हो, प्रॉफिटेबल बन सकते हो और आपको एक अच्छी खासी यहाँ पर मतलब ट्रेडिंग जर्नी आपकी निकल सकती है ना। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर कहा कि भैया ब्रेकआउट, रिटेस्ट और कंटिन्यू के बाद हम यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं। तो आज एक अच्छा खासा यहाँ पर मेरा दो ट्रेड यहीं पर ही बुल साइड में यहाँ पर बना है, निफ्टी नहीं सॉरी बैंक निफ्टी में। परंतु बस यही मैं आपको कहता हूँ कि लेवल्स एक सिर्फ बस यूँ कहो कि हमारे लिए एक रेफरेंस रहता है कि कहाँ पे हम मतलब ये समझो कि चार्ट को वहाँ पर हम ड्रॉ कर पाए। बाकी आप समझ रहे हो ना, वो धीरे धीरे मैं आपको मतलब हर वीडियो में ऐसा थोड़ा थोड़ा पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, तो वो आपके लिए सीखना ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि बस हमको भैया जल्दी फटाफट यहाँ पर लेवल दे दो, इसके नीचे बाय सेल करना है बस बता दो, हम यहाँ पर निकल जाते हैं। तो उससे आपका कुछ नहीं होने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा आप दो दिन यहाँ पर प्रॉफिट बनाओगे अगर लेवल्स के हिसाब से मतलब सिर्फ लेवल्स को ही यहाँ पर फोकस करोगे तो, क्योंकि हर टाइम आपको ऐसा नहीं कि लेवल्स पे हर टाइम आपको चार्ट पे फोकस करना है, मार्केट के हिसाब से आपको उसके मतलब पीछे लगे रहना होता है। कि जैसे कि हम यहाँ पर आप देखते होगे कुछ दिनों से आ, मतलब पिछले एक महीने से सिर्फ चार्ट के पीछे ही वो लेवल्स पे यहाँ पर फोकस कर रहे हैं, मतलब है ना, समझ गए। तो अभी चलिए लेवल्स की यहाँ पर बात करें कि कहाँ कहाँ हम क्या पोजीशन यहाँ पर बना सकते हैं। तो जैसे कि 800 के ऊपर अभी भी कहूँगा बाय the dip तो नहीं कहूँगा, परंतु जैसे कि आज यहाँ पर स्ट्रक्चर देखने को मिला उस हिसाब से यहाँ पर मान लो कि एक आ, मतलब यूँ कहो कि चलिए वो अभी आप थोड़ा इग्नोर करते हैं क्योंकि कल एक्सपायरी डे है तो हो सकता है आप यहाँ पर ट्रैप में फंस सकते हो, तो रिवर्सल को यहाँ पर थोड़ा इग्नोर करेंगे। परंतु एक देखो आपको अभी मैं यहाँ पर सेटअप बताता हूँ। अभी यहाँ पर क्या होगा कि अगर बाय करना है आपको, मान लो कि यहाँ कहीं साइडवेज गैप अप ओपनिंग हुआ तो आप एक तो आज का करंट डे के हाई के ऊपर अगर मान लो साइडवेज ओपन होते ही ये सीधा जा रहा है तो सीधे ब्रेकआउट पे आप यहाँ पर बाय कर सकते हो। किस सिनेरियो में देखा, अगर आपने देखा होगा कि ब्रेकआउट आपको मार्केट में दो तरह की देखने को मिल सकती है, मिलती है। कैसे देखने को मिलती है, मान लो कि एक मार्केट ये नीचे से यहाँ से मतलब ऊपर ये जा रहा था, अभी ये आगे एक रेसिस्टेंट आया, अगर इसको ये ब्रेक करना है तो ये ऐसे करके ब्रेक करेगा। एक तो पहला कंडीशन ये रहेगा कि ये फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं, मतलब ये एक बार आ, मतलब ऐसे ये ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेगा कि अभी मान लो कि एक बार आया, ब्रेक करने का मतलब ट्राई किया, नहीं ब्रेक कर पाया, फिर से नीचे आया और फिर से एक स्ट्रॉन्ग कैंडल मतलब स्ट्रॉन्ग रनिंग के बाद ये आया और फिर से उसको मतलब एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ मतलब आपने कई बार देखा होगा कि रेसिस्टेंस ब्रेक होते ही मार्केट सीधा भागने लगता है। तो आपको उससे पहले यहाँ पर ये नोटिस करना पड़ता है पॉइंट कि क्या मार्केट किस तरह से यहाँ पर ब्रेकआउट दे रहा है। कुछ ब्रेकआउट ऐसे हो गए कि मान लो कि मार्केट यहाँ से ये ऊपर से मतलब ये आ रहा है, ये सीधा एक मतलब एक बहुत ही बड़ी रनिंग लेते हुए आ रहा है और फिर से यहाँ पर ब्रेकआउट रिटेस्ट और कंटिन्यू आपने ऐसा भी मार्केट यहाँ पर देखा होगा। तो आप समझ गए कि किस प्रकार का यहाँ पर ब्रेकआउट कहाँ पे कैसे हमें आ, किस हिसाब से यहाँ पर ब्रेकआउट पे ट्रेड लेना है वो मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ। तो ये अभी मैंने आपको क्यों समझाया इस टाइम पे, कल परसों क्यों नहीं समझाया, तो यहाँ पर मैं जो अभी पॉइंट आपको समझाने जा रहा हूँ तो ये सिनेरियो कहीं ना कहीं यहाँ पर बन रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर देखेंगे तो रेसिस्टेंट हमारे पास ऑल टाइम हाई कुछ यही है 80,890 के आसपास, मतलब रेसिस्टेंट भी फिलहाल अभी ये आज के डे का हाई भी अगर देखें तो रेसिस्टेंट यही है। तो अगर हम इसको मान ले मान लो कि 900 का लेवल है, इस इधर ही साइडवेज ओपन होता है मार्केट और आज के दिन का हाई ये ब्रेक करके ऊपर जाते तो सीधा आप वहाँ पे बाय साइड के लिए जा सकते हो। मतलब ये रेसिस्टेंस है, मतलब ये ब्रेकआउट और रीस्टेट, मतलब ये हो सकता है कि ब्रेकआउट के साथ ही, स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट के साथ ही एक स्ट्रॉन्ग अप मूव हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। कहाँ तक देखने को मिल सकता है हमें कि नो नेक्स्ट रेसिस्टेंस, मतलब ये यहाँ पर अगर मान लो कि इसको ब्रेक करके भागता है तो 900 भी मेरे ख्याल से ये आसानी से ब्रेक कर देगा। फिर हमारे पास नेक्स्ट रेसिस्टेंस क्या आएगा, 950, 90,000, मतलब यहाँ पर आपको क्या करना है, ट्रेंड लाइन को यहाँ पर रेफरेंस में ले लेना है, है ना। ट्रेंड लाइन को आप आगे ऐसे खींच दोगे तो अभी मान लो कि यहाँ पर ये खुला, यहीं पर ही ये सीधा जा रहा है ऊपर, तो नेक्स्ट रेसिस्टेंस हमारे पास ये 900 का आया, फिर आएगा 940 का आएगा, फिर ये हो सकता है अगर आ, मतलब यहाँ से रिवर्सल भी हमें देखने को मिल सकता है। 950 पे हमें थोड़ा ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर ये जो है ना, ये पॉइंट बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट हमारे पास रहने वाला है। अभी यहाँ पर मार्केट आया ऑल टाइम हाई इसने बना दिया 950 का। अभी इसके बाद ये आगे क्या करता है, यहाँ से भी हो सकता है ब्रेकआउट फेलियर के बाद एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग हमें देखने को मिल सकती है, या तो फिर यहीं पर ये सस्टेन करता है, फिर जाके इस चैनल को ब्रेकआउट करता है। फिर हमें क्या करना है, चैनल को यहाँ पर रिलेट मतलब रेफरेंस में लेके आगे ट्रेडिंग प्लानिंग करनी है। ऐसा नहीं कि अभी 900 के ऊपर आ गया, ऑल टाइम हाई बन गया तो अभी ये सीधा 19,000 पे जाके ही, 19,000 पे जाके ही यहाँ पर रुकेगा, तो वो वहम हम यहाँ पर बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं रखने वाले। तो सिंपल सा जो भी है लेवल्स ब्रेकआउट हो गए। अगर 950 पे ऊपर देखेंगे लाइव मार्केट में क्या चलता रहा है, चल रहा है, है ना। अगर जब तक प्रीवियस स्विंग लो यहाँ पर ब्रेक नहीं होता है हमारा, तब तक हम कोई सेलिंग साइड के लिए भी नहीं जाएंगे, है ना, तब तक उसको कंटिन्यू रहेंगे। मतलब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आपको यहाँ पर चलना है। तो आपको ये समझ में आ गया बाय हमें कहाँ पे करना है, या तो फिर ये समझ लो छोटा मोटा गैप अप देखने को मिला तो 900 का लेवल अगर ब्रेक होता है तो वो हम वहाँ पे बाय साइड के लिए चलेंगे। फर्स्ट टारगेट हम क्या लेके चल सकते हैं, 940, 950, मतलब ये ट्रेंड लाइन आप समझ गए। वहाँ अगर आगे 940, 50 भी ब्रेक होता है तो आगे हमें क्या देखने को मिलेगा, 90,000 का लेवल और उसके आगे 950, है ना। अगर ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम अगर मान लो कि बहुत ही बढ़िया बुलिश मोमेंटम आ रहा है तो 90,100 तक मैं अभी फ़िलहाल एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ, बाकी उससे आगे यहाँ पर एक्सपेक्टेशन नहीं कर रहा हूँ। हालांकि मैं तो यहाँ पर 950 से भी अभी नहीं सोच रहा हूँ कि आगे जाएगा, क्योंकि एक बार फिर आएगा पुल बैक, फिर आगे कंटिन्यू करेगा तो ही हम आगे बढ़ेंगे। जो भी है मैं आपको अगर कुछ चेंजेस रहेगा अगर यहाँ पर एनालिसिस के अलावा तो आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप में दिखा दूंगा, मतलब वहाँ पे अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप ज्वाइन नहीं हुए तो वहाँ पे आप ज्वाइन हो सकते हो। तो ये हो गया हमारे पास बाइंग साइड का व्यू। आप यहाँ पर सिर्फ लेवल्स को भी ध्यान में दो और लेवल्स के साथ साथ यहाँ पर चार्ट पे भी नज़र रखना कि चार्ट में यहाँ पर क्या स्ट्रक्चर बन रहा है। हो सकता है स्विंग कोई अप डाउन यहाँ पर हो जाएगा तो वहाँ पे आपको यहाँ पर कई बार क्या होगा ब्रेकआउट फेलियर, जो ब्रेकआउट फेलियर जो आप यहाँ पर अगर देखोगे तो मैंने आपको कहा था कि चार्ट के ऊपर ध्यान देना, है ना। तो यहाँ पर एक ब्रेकडाउन फेलियर आया तो यहाँ पर उस दिन हम यहाँ पर ट्रैप नहीं हुए थे। तो यहाँ इस हिसाब से मैं आपको कहता हूँ कि लेवल्स को ही सिर्फ फोकस नहीं करना है, सिर्फ लेवल्स पे ही हमें डिपेंडेंट नहीं रहना है, साथ में यहाँ पर देखना है कि चार्ट भी किस हिसाब से यहाँ पर बिहेवियर कर रहा है और क्या स्ट्रक्चर बना रहा है, क्या स्विंग हाई लो यहाँ पर बन रहा है, उसके हिसाब से भी हमें आगे चलना है। तो ये बाइंग साइड का हमारा हो गया क्लियर। अभी डाउन साइड की अगर बात करें तो वही लेवल हमारे पास रहेगा एट्टी थाउजेंड एट हंड्रेड का। ये ब्रेकडाउन होता है तो हम वहाँ पे सेलिंग साइड के लिए जाएंगे। कहाँ तक, फिर से हमें लोअर एरिया, जो लोअर एरिया हमारे पास सपोर्ट एरिया है एटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड, और ये चैनल का सपोर्ट हम लेके चलेंगे। बाकी ये ब्रेकडाउन होता है सिक्स एटी का सेवन हंड्रेड का लेवल, उसके बाद ही हमें कोई तगड़ी वहाँ पे सेलिंग देखने को मिलेगी। परंतु देखो यहाँ पर एक ये 800 का लेवल आज फिर से मैं क्यों दे रहा हूँ, और यहाँ पे एक ट्रेंडिंग मोमेंटम भी यहाँ पे हो सकता है, हमें देखने को मिल सकता है। तो उसका भी एक अगर एक यहाँ पर अगर आपको दिखाऊँ कि आप देख रहे हो कि अगर एक मान लो कि ये नीचे आता है, यहाँ पे साइडवेज ओपन हुआ या गैप डाउन ओपन हुआ, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एम पैटर्न डबल टॉप यहाँ पर बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो उसका भी हमें कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा, तो एक उसके चलते भी यहाँ पर एक अच्छी खासी हमें सेलिंग देखने को मिल सकती है, है ना। बाकी इसके नीचे हमें एक तगड़ी सेलिंग बाद में देखने को मिल सकती है अगर ये लेवल सपोर्ट ब्रेक हुआ तो, क्योंकि एक अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट है, हॉरिजॉन्टल लेवल्स के भी हिसाब से यहाँ पर सपोर्ट है। दूसरा यहाँ पर क्या है, ट्रेंड लाइन जो चैनल आ रहा है उसका भी यहाँ पर सपोर्ट है। उसके बाद अगर ये मान लो कि ब्रेक हुआ तो सीधा हमें 550 भी लेवल यहाँ पर देखने को मिल सकता है, है ना। और अगर मान लो कि इसको मैं आ, थोड़ा बड़े और बड़े टाइम फ्रेम पे लेके जाऊँ तो एक तो एम पैटर्न है ही, दूसरा साथ में हमें यहाँ पर जो ये 700 का लेवल मैंने आपको बताया वहाँ पर भी एक डबल टॉप यहाँ पर बन रहा है। तो अगर मान लो कि ये फिलहाल अभी ये साइडवेज ओपन देके सीधा ये नीचे आता है, ब्रेक करता है, तो फिर हम कुछ दिन के लिए भूल जाएंगे भैया कि अभी ऑल टाइम हाई नहीं आने वाला है, वेट एंड वॉच करने वाला है। जो भी है मार्केट के हिसाब से जो भी हमें दिखाता है उसके हिसाब से हम यहाँ पर चलेंगे। तो लेवल्स आपको यहाँ पर मिल गए, सिंपल वही जो कल लेवल थे आज ही, मतलब आज के ट्रेडिंग सेशंस के लिए जो लेवल थे वही कल हमें यहाँ पे आगे फॉरवर्ड करना है। इसको चाहो तो आप आगे यहाँ पर और कंटिन्यू कर सकते हो, खींच सकते हो। तो ये हमारे पास चैनल आके आ गया। बाकी जो भी है मैंने आपको कहा कि चार्ट के हिसाब से, स्ट्रक्चर के हिसाब से यहाँ पर चलो। अगर साइडवेज ओपन के बाद अगर ये तो एक अच्छी खासी यहाँ पर मतलब 950 900 तक की हमें एक अच्छी खासी यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है। स्ट्रक्चर पॉजिटिव है, बाकी कोई अभी न्यूट्रल व्यू है, यहाँ पर ऐसा कोई बायस लेके नहीं जा रहा है कि कल ऑल टाइम हाई देखने को मिलेगा, नहीं भी मिल सकता है। अगर यहाँ पर अगर डाउ जोन्स एस जी एक्स की बात करें तो देखो यहाँ पर अभी एस सी एक्स सिक्सटी पॉइंट के आसपास यहाँ पर डाउन है, तो हो सकता है यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिले और सीधा ये एम पैटर्न ब्रेक करके नीचे की साइड भी कंटिन्यू कर सकता है। कुछ भी हो सकता है। एफ आई आई ने बाय किया है लगता है, मतलब तगड़ी बाइंग है वहाँ पर, कैश में बाइंग आपने देखी होगी, तो हो सकता है यहाँ पर गैप अप ओपनिंग देखने को मिले सीधा, मतलब 900 के ऊपर आपको ऑल टाइम हाई के ऊपर, और सीधा वो लोग अभी मतलब मान लो कि जो उन्होंने बाय करके चले हैं आज के दिन, वो सीधा उन्होंने मतलब लॉन्ग अनवाइंडिंग यहाँ पे स्टार्ट कर दी। तो क्या हो सकता है उसके चलते भी हमें यहाँ पर तगड़े फॉल देखने को मिल सकता है। तो चैनल पे आपको थोड़ा ध्यान देना है कि रिवर्सल हो सकता है वहाँ पर देखने को मिले। अगर यहाँ पर इसके ऊपर भी मान लो चैनल के ऊपर अगर ब्रेक करके निकल जाता है तो फिर वहाँ पे हम सेफ हो जाएंगे और थोड़ा कॉन्फिडेंस हमारा यहाँ पर बढ़ सकता है कि अभी और ये आगे कंटिन्यू कर सकता है। पर परंतु उसके लिए चैनल का ब्रेकआउट करना ज़रूरी है। अगर चैनल को ये ब्रेकआउट नहीं कर पाता है तो फिर हम चैनल के हिसाब से यहाँ पर रिवर्सल फाइंड करेंगे। तो इसको आपको थोड़ा ध्यान में रखना है। हो गया निफ्टी का क्लियर। थोड़ा वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है, परंतु ये वीडियो बस आपके लिए ही मैं ज़्यादा लंबा बना रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मेरे को यहाँ पर वॉच टाइम ज़्यादा देखने को मिलेगा, है ना, कि मेरा यूट्यूब में यहाँ पे कल्याण हो जाएगा, मेरा पैसा ही पैसा यहाँ पर बनेगा, तो वो मेरा कोई इंटेंशन है नहीं। यहाँ पर वैसे भी अगर देखोगे तो 40-50 लोग देखते हैं, है ना, तो उसके चलते तो ऊपर से मेरे को यहाँ पर शॉर्ट वीडियो मेरे को बनाना चाहिए 4-5 मिनट का या 3 मिनट का, परंतु मैं उसके ऊपर फोकस नहीं करता हूँ। भले ही ये 10-15 लोग या 25 लोग यहाँ पर देख रहे हैं, उनका अगर कल्याण हो रहा है तो है ना, तो बाकी आप समझ जाओ क्या है। तो अगर आप चैनल पर नए हो, वीडियो आप अभी तक देख रहे हो तो वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को भी ऑन कर देना और अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। तो अभी चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर। तो बैंक निफ्टी में देखो जो भी आ, थोड़ा निफ्टी में जो व्यू यहाँ पर बनाया हमने, वहाँ से थोड़ा यहाँ पर उल्टा है। उल्टा क्यों है? उल्टा नहीं है, सॉरी, थोड़ा वीक व्यू है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर देखोगे स्ट्रेंथ कम है। बाकी निफ्टी देखोगे तो हायर हाई वहाँ पे बनाता हुआ जा रहा है। यहाँ पर बैंक निफ्टी की अगर बात करें तो लोअर हाई बनाता हुआ जा रहा है। मतलब यहाँ पर आप देखोगे तो ट्रेंड लाइन आज मैंने यहाँ पर एक खींचा है, हालांकि ध्यान में तो बहुत दिनों से था, परंतु आज मैं यहाँ पर एक सेलिंग की एक्सपेक्टेशन कर रहा था। सेलिंग मतलब एक पोजिशनल ट्रेड की मैं यहाँ पर सोच रहा था कि अगर यहाँ पर थोड़ा रिवर्सल, मतलब ये स्विंग पंद्रह मिनट पे मैं यहाँ पर नहीं सॉरी तीस मिनट पे सोच रहा था कि अगर इसके नीचे ये चला जाता है, वहाँ पे शायद एक ईएमए भी था वहाँ पे 200 ईएमए कि वहाँ पर मैं, हाँ जो देखो ये 200 ईएमए के नीचे अगर मैं सस्टेन करता है तो मैं सोच रहा था कि यहाँ पर भी एक डबल टॉप बनने का, मतलब ये जो है आ, मतलब सोच रहा था कि इसके चलते मैंने यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनाई थी और ये ट्रेंड लाइन अभी हमें आगे भी यहाँ पर यूज़ होने वाली है। तो अभी ले चलते हैं लेवल्स पे ध्यान दे। चलिए तो यहाँ पर फिर से वन आवर टाइम फ्रेम पे यहाँ पर चलेंगे हम। यहाँ पर एक तो देखो मैंने मेरा फर्स्ट ट्रेड जो बना था वो ट्रायंगल पैटर्न के हिसाब से कल जैसे मैंने किया था वैसे ही यहाँ पर प्लानिंग किया था। तो देखो अभी बैंक निफ्टी की बात करें तो फिर से रेसिस्टेंट के पास आके खड़ा है। एक तो मैंने दो ब्रेकआउट टाइप आपको मैंने दिखाए जो निफ्टी में दिखाए वैसे ही, तो वही ब्रेकआउट टाइप हम यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं निफ्टी में, सॉरी बैंक निफ्टी में भी, परंतु ओपनिंग कहाँ होती है मार्केट की उसके ऊपर डिपेंड रहता है। परंतु उसके लिए अभी क्या है वो मार्केट ओपन होने के बाद हमें पता चलेगा कि मार्केट कहाँ पे ओपन हो रहा है और क्या सेटअप हमें यहाँ पर यूज़ करना है, है ना। तो अगर बहुत ही बड़ा गैप अप गैप डाउन हो जाता है तो फिर आपको ये लेवल्स यहाँ पर ध्यान में रखना है कि हमारे पास ये सपोर्ट रेसिस्टेंट आगे रहने वाले हैं। तो परंतु फिलहाल अभी यहाँ पर अभी हम देखेंगे नॉर्मली न्यूट्रल व्यू से कि अगर मार्केट यहाँ पे साइडवेज ऊपर मतलब इन्हीं लेवल्स के बीच में ओपन होता है तो हमारा क्या व्यू रहेगा। तो उसके लिए देखो बाइंग के लिए अगर जाना है आपको तो फिर से वही कहूँगा कि आज का रेसिस्टेंट 43,900 अगर इसको ब्रेकआउट करता है, ब्रेकआउट रिटेस्ट और कंटिन्यू, और साथ ही में आप देखोगे तो चैनल का भी हमें यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। तो हो सकता है हमें आगे और भी कंटिन्यूएशन और आगे आने वाले दिनों में फिर से हमें ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है। मतलब ये ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर सस्टेन होता है बड़े टाइम फ्रेम पे आप अगर देखोगे आ, मतलब ब्रेकआउट तो आपको यहाँ पर पाँच मिनट या दस मिनट या पंद्रह मिनट आप जो भी टाइम फ्रेम पे यहाँ पर ट्रेड प्लान कर रहे हो, परंतु साथ ही में ये जो सिनेरियो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको थोड़ा वन आवर टाइम फ्रेम पे देखना है कि ये जो ब्रेकआउट रिटेस्ट आप देखोगे चैनल को, ये जो ट्रेंड लाइन आपको जो देखने को मिल रहा है उसको आपको आपको वन आवर टाइम फ्रेम पे नोटिस करना है। पाँच मिनट भी आप छोटे टाइम फ्रेम भी इसको आप ट्रैक कर सकते हो इंट्राडे में, <clears throat> परंतु आपको बड़े व्यू में जो किसी को अगर पोजिशनल जो भी है वहाँ पे अगर आप देखोगे अगर यहाँ पर ब्रेकआउट रिटेस्ट और कंटिन्यू हो रहा है तो फिर आपको आने वाले दिन में ये फिर से ऑल टाइम हाई और ये जो ट्रेंड जो डाउन ट्रेंड की ओर ये जा रहा है धीरे धीरे करके नीचे की ओर सरक रहा है, तो वो हमें कहीं ना कहीं फेलियर होता हुआ देखने को मिल सकता है और अच्छी खासी यहाँ पर बुलिश रैली देखने को मिल सकती है। तो आपको देखो लेवल्स की अगर बात करें 43,900 इसके ऊपर हम बाय करके चलेंगे, साथ में ट्रेंड लाइन का भी यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। 900 के ऊपर अगर सस्टेन होता है मतलब ये जो है ना 200 तक एरिया हमारे पास ये बक्सा वाला जो बॉक्स आपको पहले भी बना के दिया था और जो रेगुलर वीडियो देखते हैं उनको पता ही होगा कि यहाँ पर इसके बीच में क्या करना है। अगर नहीं पता है आप पहली बार यहाँ पर आए तो इसके बीच में अगर मान लो 900 के बाद नेक्स्ट रेसिस्टेंस हमारे पास क्या आएगा, ये 44,050 का, और उसके आगे अगर देखेंगे तो फिर 44,200 का लेवल यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। परंतु इसके बीच में हमें क्या करना है, या तो फिर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आप यहाँ पर कंटिन्यू करो, या तो फिर मैं यही कहूँगा कि छोटे मोटे यहाँ पर स्कैल्पिंग ट्रेड यहाँ पर आप फाइन करो, है ना।
क्योंकि इसके बीच में आप देखोगे तो बहुत ही मतलब पहले दिनों में यहाँ पर मतलब बहुत टाइम यहाँ पर आपको फंसा के रखा हुआ है, परंतु हो सकता है यहाँ पर इस बार ये कंटिन्यू ये चैनल को ब्रेक मतलब ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद ये हो सकता है कंटिन्यू स्ट्रॉन्ग बाइंग मोमेंटम भी आपको दे सकता है। परंतु मान लो कि ये मल्टीपल क्वांटिटी में आप यहाँ पर बाय कर रहे हो तो कुछ क्वांटिटी यहाँ पर आप मतलब इस पॉइंट पे आप निकाल दो, बाकी की आप यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आप यहाँ पर आगे कंटिन्यू कर सकते हो, है ना। या तो फिर आप यहाँ पर एक दो लोट में काम करो, यहाँ पर बुक करो, फिर आप फ्रेश क्वान्टिटी मतलब एंट्री यहाँ पर इसके बाद बना सकते हो, या तो फिर आप ट्रेलिंग आप अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से अपने हिसाब से यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। अभी सेलिंग साइड की अगर बात करें तो सेल कहाँ कर सकते हैं, देखो एक तो सेल तो आ, हम ये करंट ट्रेंड लाइन के हिसाब से भी करंट लेवल से भी हम यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं। जैसे कि कोई यहाँ पर आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे जाओगे तो वहाँ पे अगर मार्केट ओपन होने के बाद कोई भी स्विंग हाई लो यहाँ पर बनता है या कोई कंसोलिडेशन करके मतलब एक रेंज बनाता है उसको ब्रेक करता है तो भी हम वहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं उसको। तो मार्केट अभी कहाँ पे कैसे क्या ओपन होता है उसको आपको देखना है। परंतु तो यहाँ से भी एक मान लो यहाँ कहीं ओपन हुआ, यहाँ पर एक मान लो ये स्विंग लो यहाँ पर ये इसका बन रहा है, तो आप इसके हिसाब से मतलब आप समझ रहे हो ना रिवर्सल कैसे आपको ढूंढना है। मैंने आपको बहुत पहले भी यहाँ पर कई वीडियो में आपको यहाँ पर बता चुका हूँ। तो आप रिवर्सल यहाँ पे मतलब एक रेफरेंस यहाँ पे मैं दे रहा हूँ कि यहाँ पे ट्रेंड लाइन के हिसाब से आप रिवर्सल भी यहाँ पर ढूंढ सकते हो। बाकी यहाँ पर इस स्विंग लो के नीचे भी आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो 800 के नीचे एक डबल टॉप डब्ल्यू पैटर्न के हिसाब से कि अगर ब्रेकडाउन होता है तो फिर से हमें, परंतु एग्रेसिव सेलिंग हमारी जैसे कि मैंने आपको कहा 43,700 के नीचे ही हमें यहाँ पर करना है। बाकी इसके बीच में जैसे आज ट्रेड की स्कैल्पिंग ट्रेडिंग हम यहाँ पर कर सकते हैं। मतलब आप एक यूँ समझ लो कि एक बहुत ही बड़ी रेंज है 43,700 से लेके 44,200 का, उसमें आपको थोड़ा संभल के ट्रेड करना है। बाकी आप अपने हिसाब से यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। दूसरा यहाँ पर देखो एक ट्रेंड लाइन भी यहाँ पर आप थोड़ा खींच सकते हो, जो अभी मैंने आपको कहा कि रिवर्सल आप फाइंड कर सकते हो। तो ये ट्रेंड लाइन का भी यहाँ पर ब्रेकडाउन के बाद ही अगर इसके बीच में ओपन होता है तो यहाँ पर भी आप ब्रेकडाउन रिटेस्ट के बाद ही आप कंटिन्यू कर सकते हो, जो इन सपोर्ट एरिया के आसपास आपको देखने को मिल सकता है, या तो फिर छोटा मोटा स्कैल्पिंग ट्रेड आपको देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पर वन आवर टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो दो, दूसरा एक डबल टॉप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अगर 700 का लेवल के बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ उसके बाद मैंने इसलिए आपको कह रहा हूँ कि थोड़ा आप एग्रेसिव सेलिंग यहाँ पर कर सकते हो, परंतु एक मेजर सपोर्ट नेक्स्ट सपोर्ट हमारे पास क्या आएगा, 700 का लेवल ब्रेक हुआ तो 400 और 150 और है ना, ये आप अगर रेगुलर वीडियो देखते हो तो आपको पता होगा, मैंने आपको ये हर वीडियो में यहाँ पर यही लेवल से अभी 3-4 दिन से यही रख रहा हूँ, ज़्यादा कोई चेंजेस यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ। तो बस यही सेटअप रहेगा निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में।
आप इस हिसाब से यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो, मतलब ये व्यू रहेगा, आप अपने हिसाब से भी यहाँ पर जो भी है प्लानिंग करके ट्रेड प्लान कर सकते हो। तो वीडियो में आप अभी तक बने हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना। तो बस वीडियो इधर ही हम ख़त्म करेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।